लेकिन सबसे बड़ा सवाल आज इस बात का है कि नरेंद्र मोदी जी और श्री जिन पिंग की क्या मीटिंग हुई थी और उस मीटिंग का क्या परिणाम था और प्रधान मंतरी मोदी के शब्दों का क्या प्रभाव है मोदी जी बात करते थे लाल आख दिखाने की मोदी जी सक्थ शब्दों की क्या सक्थ शब्द बोले उन्होंने कि चार दिन के अंदर चीन फिर से यह हिमाकत कर रहा है कि हमारे भुबागिया खंडता के साथ खिलवार करेगा महस चार दिन पहले दक्षर अफ्रीका में प्रधानमंतरी मोदी और चीन के राष्टपती शी जिन पिंग की एक मुलाकात हुई थी चीन ने अधिकरत बयान में कहा कि यह मुलाकात मोदी जी के आग्रेह पर हुई है हमारे सरकार के सूतरों ने मीडिया को यह बताया कि मोदी जी ने बड़े सخت लहजे में और तल्क शब्दों में शी जिन पिंग से जैसर को करना चाहिए था उन्होंने शी जिन पिंग से बात की LAC को लेकर घुसपैट को लेकर चार दिन बीते नहीं थे कि चीन ने एक नक्षा रिलीज किया अपना और उसमें हमारे अरुनाचर प्रदेश हमारे अकसाई चीन को अपना हिस्सा दिखा दिया तो सबसे पहला सवाल तो यह है कि चीन की ये दृष्टता करने की हिम्मत कैसे हुई कि हमारी भुबागी अखंड़ता के साथ वो खिलवार कर सके और प्रधान मंतरी मोदी के शब्दों का क्या प्रभाव है एक विडियो आया जिसमें शीजिन पिंग बैट गया सोफे पर मोदी जी खड़े हुए मोदी जी बात करते थे लाल आख दिखाने की मोदी जी बात करते थे सक्थ शब्दों की क्या सक्थ शब्द बोले उन्होंने कि चार दिन के अंदर चीन फिर से यह हिमाकत कर रहा है कि हमारे भुबागी अखंड़ता के साथ खिलवार करेगा मेरा अपना मानना है कि 20-20 बार चीन से मुलाकात हुई है मोदी जी कि 18 बार तो वो चीन गए है महावली पुरम पर शेहनाई सुनी शीजिन पिंक के साथ बैठ कर साबर मती में जूले जूले उसके बाद गलवान में 20 जावाजों की शहादत हो जाती है और फिर सारे देश को बोला कोई घुसा हुआ नहीं है 19 स्कोर कमांडर लेवल की मीटिंग हो चुकी और अभी भी अप्रेल 2020 की अथावत स्थिती नहीं बदलिये हम वहाँ नहीं पहुचे है दो बारा से हम जहां तक गश्ट करती थी हमारी सेना वहाँ गश्ट नहीं कर पा रही है जो पेट्रोलिंग पॉइंट्स थे उनको बफर जोन बना दिया गया है 20 जावाजों की शहादत के बाद हमने चीन से लगातार व्यापार बढ़ाया चीन और हमारा व्यापार घाटा 100 बिलियन डॉलर क्रॉस कर गया यह सब अपनी जगे जो बाते हैं यह बार बार कही जाती रही है बार बार आगाह किया गया है सरकार को लेकिन सबसे बड़ा सवाल आज इस बात का है कि नरेंद्र मोदी जी और शी जिन पिंग की क्या मीटिंग हुई थी और उस मीटिंग का क्या परिणाम था कि चाइना ने यह फिर से धरिश्टता करी है और हमारे जगहों को, हमारी राज्यों को, हमारी जमीन को, हमारी सरजमी के हिस्से को अपना दिखाया है इस बात का जवाब तो सरकार से आना ही पड़ेगा